उस रानो ने मेरी अनारकली फ्रॉक खराब कर दी, कैसी उल्टी सीधी सिलाइयां लगाई हैं।
तो जाओ उसके मुंह पर मार के आओ। लगता है गरीब होने के साथ साथ अब अंधी भी हो गई है वो चिड़िया।
फिर गोरी कौवी गुस्से में रानो चिड़िया के घर जाती है और कपड़े उसके आगे फेंक देती है।
क्या हुआ गोरी बहन, आपने कपड़े ऐसे क्यों फेंक दिए?
जरा आंखें खोल कर देखो, मेरा इतना कीमती कपड़ा सारा ही खराब कर दिया तुमने। सारी ही सिलाइयाँ उल्टी सीधी लगा दी हैं तुमने। मेरी फ्रॉक ठीक कर दो, वरना मैं इस कपड़े के पैसे ले लूंगी तुमसे और फ्रॉक तुम पहन लेना।
गोरी रानो चिड़िया को बातें सुनाकर चली जाती है। रानो चिड़िया जंगल में कपड़े सिलाई का काम करती थी और अपने बच्चों का पेट पालती थी। अब कुछ अरसा से उसकी आंखों की नज़र कुछ ठीक नहीं थी, लेकिन उसके पास अपनी आंखों का इलाज और चश्मा लगाने के पैसे नहीं थे।
जितना वो कमाती थी उसे सिर्फ वो अपने बच्चों का दो समय पेट ही भर सकती थी।
फिर एक दिन वो कपड़े सिलाई कर रही थी तो उसे सुई में धागा नहीं डाल हो रहा था। वो बहुत कोशिश करती है लेकिन नहीं कर पाती। कुकू और गुड़िया अपनी मम्मा के पास बैठे अपना होमवर्क कर रहे थे। गुड़िया अपनी मम्मा को सुई में धागा डालने की कोशिश करते देख रही थी। मम्मा, क्या हुआ? आपसे सुई में धागा क्यों नहीं डल रहा? बेटी, मेरी नज़र थोड़ी कमज़ोर हो गई है, इसलिए मुश्किल हो रही है। लाए मम्मा, मैं डाल देती हूँ।
फिर गुड़िया सुई में धागा डाल देती है।
मम्मा, आप बुलबुल डॉक्टर को नज़र चेक करवा कर चश्मा क्यों नहीं लगवा लेती?
बेटी, तुम दोनों की पढ़ाई मुकम्मल हो जाए फिर मैं चश्मा भी लगवा लूंगी। फिर गुड़िया किसी सोच में पड़ जाती है और रात को वो सारा परिवार सो जाता है। अगली सुबह मम्मा चिड़िया अपने बच्चों को जगाती है।
बच्चों उठ जाओ वरना स्कूल से देर हो जाएगी। दोनों बच्चे उठ जाते हैं।
मम्मा चिड़िया उन्हें नाश्ता देती है और दोनों बच्चे स्कूल जाने के लिए तैयार हो जाते हैं।
ये लो बच्चों, आपकी आज की पॉकेट मनी।
मम्मा चिड़िया दोनों बच्चों को पाँच पाँच रुपए देते हुए कहती है। मम्मा चिड़िया हर रोज स्कूल जाने से पहले उन्हें पाँच पाँच रुपए दिया करती थी। फिर बच्चे स्कूल चले जाते हैं।
मुझे माफ़ करना बच्चों, मैं आपको इतने ही पैसे दे सकती हूँ। अब तो मेरी नज़र ख़राब होने की वजह से मेरे पास सिलाई का काम भी ज़्यादा नहीं आता।
गुड़िया और कुकू स्कूल जा रहे थे। रास्ते में चाचा कबूतर की मिठाई की दुकान थी। मिठाइयों की खुशबू दूर से आते जाते पक्षियों को आकर्षित करती थी। गुड़िया बहन, आज तो मैं अपने पैसों से कबूतर चाचा की दुकान से लड्डू खाऊंगा, तुम भी खा लेना।
नहीं कुकू भाई, मैं आज से अपनी पॉकेट मनी के पैसे खर्च नहीं किया करूंगी, बल्कि अपने पैसे जमा करके मम्मा को चश्मा लगवाऊंगी।
गुड़िया बहन, तुम भी ना, भला तुम कब तक पैसे जमा करोगी? चश्मा लगवाने के लिए बहुत सारे पैसों की जरूरत होती है।
जो भी हो, लेकिन मैं आज से अपने पैसे खर्च नहीं करूंगी, मैं तो पैसे जमा करूंगी। ऐसा कहते हुए गुड़िया आगे बढ़ जाती है, जबकि कुकू चाचा कबूतर की दुकान पर जाता है। चाचा कबूतर, चाचा कबूतर, ये ले पैसे और मुझे एक लड्डू दे दें।
ये तो पाँच रुपए हैं और लड्डू दस रुपए का आता है।
सामने पड़े लड्डू देखकर कुकू के मुंह से तो पानी आ रहा था। फिर वो कहता है,
चाचा कबूतर आप पाँच रुपए रख लें, बाकी के पाँच रुपए मैं आपको कल दे दूंगा।
कबूतर को भी बच्चे पर दया आ जाती है और वो कुकू को लड्डू दे देता है।
अब कल बाकी के पैसे ले आना।
जरूर चाचा कबूतर।
फिर कुकू लड्डू लेकर चला जाता है और स्कूल में ब्रेक टाइम मजे मजे से लड्डू खा लेता है।
वाह, आज तो मजा ही आ गया, मैं तो लड्डू रोज खाया करूँगा।
घर जाकर गुड़िया अपने पाँच रुपए अपने गुल्लक में डाल देती है। अगले दिन फिर ऐसा ही होता है। गुड़िया तो स्कूल चली जाती है, जबकि कुकू रास्ते में कबूतर चाचा की दुकान पर चला जाता है।
कबूतर चाचा, ये ले पैसे और मुझे एक लड्डू दे दें।
तुम आज फिर पाँच रुपए ले आए? मैंने कल तुम्हें बताया भी था कि लड्डू दस रुपए का आता है और पाँच रुपए तो अभी तुमने कल वाले देने हैं।
अंकल प्लीज मुझे लड्डू दे दें, मैं वादा करता हूँ कल मैं आपके सारे पैसे लौटा दूंगा।
फिर कबूतर कुकू को लड्डू दे देता है और कुकू स्कूल चला जाता है। कई रोज ऐसे ही चलता रहा। कुकू कबूतर चाचा की मिन्नत समाजत करके उधार लड्डू लेकर खाता रहा और गुड़िया अपने पैसे अपने गुल्लक में डालती रही। फिर एक दिन कबूतर कुकू को पकड़कर बांध लेता है।
आज मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा जब तक तुम्हारे पापा आकर मुझे वो पैसे नहीं दे जाते जो तुमने उधार किए थे।
कुकू स्कूल नहीं जा पाया और गुड़िया बहुत परेशान हो जाती है।
कुकू भाई आज स्कूल क्यों नहीं पहुंचा? वो तो कबूतर चाचा की दुकान से लड्डू लेने गया था।
फिर छुट्टी के बाद गुड़िया चाचा कबूतर की दुकान पर जाती है।
कबूतर चाचा, आपने मेरे भाई को क्यों बांधा है?
ये अपने भाई से पूछो, हर रोज उधार लेकर लड्डू खाता रहा और अब मुझे पैसे नहीं दे रहा।
आप झूठ बोल रहे हैं, मेरा भाई तो हर रोज पाँच रुपए लेकर लड्डू लेने आता था।
लड्डू पाँच का नहीं बल्कि दस रुपए का है। ये पाँच रुपए का उधार करता रहा है। अब जाओ और अपने घर से अपने बाप को बुला कर लाओ, उससे कहो कि मेरे पैसे देकर इसे ले जाए।
गुड़िया को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वो घर जाकर अपनी मम्मा को परेशान नहीं करना चाहती थी। फिर उसे अपने गुल्लक में जमा किए हुए पैसों का ख्याल आता है।
चाचा कबूतर, मैं अभी आई।
फिर गुड़िया जल्दी से अपने घर जाती है और अपना गुल्लक लेकर आ जाती है।
ये ले चाचा कबूतर, इस गुल्लक में जितने पैसे हैं आप रख लें और मेरे भाई को छोड़ दें।
तुम्हारा पापा नहीं आया तुम्हारे साथ?
नहीं, क्योंकि वो नहीं है। मेरे पापा तो हमारे अंडों से बाहर आने से पहले ही हमें छोड़कर चले गए थे।
गुड़िया बहन, ये पैसे तो आपने मम्मा के नजर का चश्मा लगवाने के लिए जमा किए थे।
तो क्या अब मैं मम्मा से जाकर पैसे मांगती? तुम जानते हो मम्मा पहले ही कितनी परेशान रहती हैं। कपड़े सिलाई कर कर के उनकी नजर कितनी कमजोर हो गई है। चाचा कबूतर प्लीज आप मेरे भाई को छोड़ दें।
ये सब देखकर कबूतर की आंखों में आंसू थे। वो गुड़िया की समझदारी पर बहुत हैरान था।
गुड़िया बेटी, काश तुम्हारे जैसी बेटी मेरी भी हो जो अपनी मम्मा की इतनी परवाह करती है। मैं आपसे पैसे नहीं लूंगा और ना ही कुकू से। और कुकू बेटा, आपको भी अपनी बहन से सीखना चाहिए। अगर हमारे पास कम पैसे हों तो हमें उसी में गुजारा करना चाहिए।
मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। सॉरी कबूतर चाचा, सॉरी गुड़िया बहन। फिर कबूतर गुड़िया और कुकू के साथ उनके घर जाता है और उनकी मम्मा को सारी बात बताता है। कबूतर भैया, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ आपसे।
नहीं बहन जी, आपको शर्मिंदा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये तो बच्चे हैं। आप चले मेरे साथ, मैं आपको नज़र का चश्मा लगवा देता हूँ।
नहीं कबूतर भैया, आपने पहले ही बहुत बड़ी नेकी की है कुकू के पैसे माफ करके। अब मैं आपको मजीद परेशान नहीं करना चाहती।
ये चश्मा मैं आपके लिए नहीं बल्कि गुड़िया बेटी के लिए लगवा कर देना चाहता हूँ। आज से गुड़िया और कुकू मेरे बच्चे हैं, मेरे खुद के बच्चे नहीं हैं। ऊपर वाले ने मुझे इन दोनों की शक्ल में बच्चे दे दिए।
फिर कबूतर चिड़िया को बुलबुल के क्लिनिक लेकर जाता है और उसे नजर का चश्मा लगवा देता है। अब मम्मा चिड़िया को अच्छे से नजर आता था। वो रात के समय भी सुई में धागा डाल लेती और पहले से ज्यादा कपड़े सिलाई करती। अब वो परिवार पहले से ज्यादा अच्छा जीवन गुजारने लगता है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमेशा जो आपके पास हो उसी में गुजारा करना सीखें, वरना हर कोई चाचा कबूतर की तरह अच्छा नहीं होता। आपका धन्यवाद। किसी जंगल में एक कौवी रहती थी, उसका नाम गोरी कौवी था। गोरी कौवी हमेशा अपनी झूठी तारीफें सुनकर बहुत खुश होती। वो हमेशा दूसरे पक्षियों के सामने अपनी झूठी बढ़ाइयाँ करती रहती। लूसी, मैं आज अपने पति के साथ शहर जा रही हूँ। मेरा कालू आज मुझे सोने के गहने लेकर देगा।
सोने के गहने? फिर तो बहुत ख्याल रखता है तुम्हारा पति तुम्हारा।
तुम्हारे पति ने क्या लेकर दिया है तुम्हें?
उसने मुझे क्या लेकर देना है? दो दाने शाम को और दो सुबह। इससे बढ़कर वो मुझे क्या दे सकता है?
मैं तो बहुत भाग्यशाली हूँ जो कालू कौवे से मेरी शादी हुई। ऐसा कहते हुए गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है।
गोरी की बातें सुनकर लूसी घर जाकर अपने पति से कहती है,
अगर मेरी शादी भी कालू कौवे से हुई होती तो वो मुझे भी सोने के गहने लेकर देता। शर्म करो लूसी, ये तुम क्या कह रही हो? क्या तुम मेरे साथ खुश नहीं हो? पहले खुश थी मगर अब नहीं हूँ। गोरी ने मुझे बताया कि उसका पति उसे सोने के गहने लेकर देगा। झूठी है वो, सब झूठ बोलती है। दूसरों के घरों में लड़ाई करवाने के लिए वो झूठ बोलती है। हाँ हाँ, तुम मुझे लेकर दे जो नहीं सकते, इसलिए तुम उसे झूठी ही कहोगे।
इसी बात पर दोनों में खूब लड़ाई होती है।
<laughs> कालू, आज मैंने लूसी से बहुत झूठ बोले, आज तो वो अपने पति से जरूर लड़ाई करेगी। आखिर तुम्हें मिलता क्या है पक्षियों से ऐसे झूठ बोलने से?
मुझे बहुत अच्छा लगता है।
अगर तुम मुझे कुछ लेकर दे नहीं सकते तो क्या मैं झूठ भी ना बोलूं?
फिर एक दो दिन बाद गोरी कौवी चिड़िया के पास बैठी हुई थी। वो चिड़िया से कहती है,
बनारसी साड़ी और पटियाला का लहंगा लेने जा रही हूँ आज मैं।
सच? क्या सच गोरी?
तो और क्या, मेरा पति बहुत अच्छा है, जो कहूँ वही लेकर देता है मेरा पति मुझे। तुम्हारा पति तो बहुत कंजूस है।
नहीं गोरी, मेरे पति कंजूस नहीं है, मगर पैसे ही नहीं बचते कुछ लेने के लिए, जो कमाते हैं खर्च हो जाता है।
मेरा पति तो लाखों में एक है, मैं तो एक साड़ी अपनी माँ के लिए भी लाऊंगी। अच्छा अब मैं जाती हूँ।
गोरी वहाँ से चली जाती है। आज मैं भी कुकू के पापा से कहती हूँ कि मुझे भी एक बनारसी साड़ी लेकर दें। ऐसा सोचते हुए चिड़िया अपने घर चली जाती है। चिड़िया का पति भी घर में ही था। मैंने भी सोच लिया है, इस बार तो मैं बनारसी साड़ी लेकर ही रहूंगी।
मगर कहाँ से इतने पैसे हैं तुम्हारे पास?
आप देंगे पैसे, और कहाँ से?
मेरे पास अभी इतने पैसे नहीं हैं, जब होंगे तो मैं ले दूंगा तुम्हें साड़ी।
इतने में लूसी कबूतरी रोती हुई वहाँ आती है।
बहुत मारा आज कबूतर जी ने मुझे, बहुत मारा है। चिड़िया आप जाकर पूछे उसे।
कबूतर भैया तो ऐसे नहीं है, फिर उन्होंने आपको क्यों मारा?
गौरी ने मुझे बताया कि वो गहने लेने जा रही है। मैंने भी अपने पति से गहने मांगे, बस उसी बात पर लड़ाई शुरू हो गई और उन्होंने मुझे मारा। रानो, तो फिर तुम्हें भी गौरी ने ही बताया होगा कि वो बनारसी साड़ी लेने जा रही है।
ना ना, मुझे नहीं चाहिए साड़ी, मेरा अभी पिटने का कोई मूड नहीं है। चले लूसी बहन, मैं जाकर कबूतर भैया से पूछती हूँ। चिड़िया लूसी के साथ जाती है।
चिड़िया बहन, मुझे गुस्सा इस बात पर आया जब इसने कहा कि अगर मैं कालू की पत्नी होती तो मुझे भी गहने मिलते। भला ये बात कोई करने की है?
लूसी बहन, आपने ऐसा क्यों कहा?
मैं गौरी की बात सुनकर सपनों की दुनिया में चली गई थी, बस ऐसे ही मेरे मुंह से बात निकल गई।
तो फिर ऐसे ही तुम मुझसे पिट गई।
फिर दोनों की सुलह करवाकर चिड़िया अपने घर चली जाती है। मिट्ठू की पत्नी हरियाली एक पेड़ पर बैठी हुई थी जब वहाँ गौरी आती है। हरियाली, मैं दूसरे जंगल जा रही हूँ।
अच्छा गौरी, क्या काम है आपको वहाँ?
मैं ए टी एम मशीन से पैसे लेने जा रही हूँ। कल मैं और मेरा पति वर्ल्ड टूर पर जा रहे हैं।
फिर तो बहुत मजा आएगा आपको। गौरी, कितने पैसे लगेंगे?
ये कार्ड है मेरे पति का, मैं इस कार्ड से एक लाख निकलवाऊंगी मशीन से। झूठ बोलकर गोरी आगे बढ़ती है। किकर के पेड़ के पीछे छुपे दो चोर उल्लू गोरी की बात सुनकर बहुत खुश होते हैं।
शिक्षक जी, आज रात इसी का हिसाब लगाते हैं, बहुत अमीर है ये कवि। चलो जाकर तैयारी करते हैं।
<laughs> कालू कालू, जब मैंने हरियाली से कहा कि मैं मशीन से पैसे लेने जा रही हूँ तो उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं।
कभी बैंक का मुंह नहीं देखा और जा रही हो ए टी एम से पैसे निकलवाने।
अगर तुम मुझे खुशियां नहीं दे सकते तो मैं झूठ भी ना बोलूं। झूठ बोलने से भी तुम्हें दुख होता है मेरे। रात हो जाती है, सब सो जाते हैं।
रस्सी ले लो, उन कौवों को इस रस्सी से बांध देंगे। हाँ, और साथ एक डंडा भी। अगर सीधे से ना पैसे दिए तो डंडा भी चलाना पड़ेगा।
फिर आधी रात को दोनों उल्लू निकलते हैं। वो सीधे कौवों के घर जाते हैं। कौन है?
हम जंगल में पक्षियों को मिठाई बांट रहे हैं, आप भी ले लें।
कुछ सोचे बिना गोरी जल्दी से दरवाजा खोल देती है। उल्लू गोरी को धक्का देकर घर में चले जाते हैं। क, क, कौन हो तुम और यहाँ क्यों आए हो?
हमारे पास कुछ नहीं है, हमें कुछ ना कहना। ए टी एम मशीन से जो पैसे आज तुम लाई थी वो कहाँ हैं? एक लाख, पूरा एक लाख।
क, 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 क्या? वो तो मैं झूठ बोल रही थी हरियाली तोती से। सच सच में मैं झूठ बोल रही थी।
ये ऐसे नहीं मानेंगे।
फिर उल्लू डंडे से उनकी खूब पिटाई करते हैं। गोरी शोर मचाती है।
चुप चुप कर जाओ वरना टांग तोड़ दूंगा। पैसे दो पैसे।
बचाओ बचाओ। शोर सुनकर कबूतर और चिड़िया वहां आते हैं। उल्लू भाग जाते हैं। गोरी, ये कौन थे?
हाय हाय मर गई, वो चोर थे, बहुत मारा मुझे उन्होंने, बहुत मारा।
तुम्हारे पास क्या है जो वो लूटने आए थे? ये मनहूस जो सारा दिन दूसरे पक्षियों से झूठ बोलती है, वो समझे हम सच में अमीर पक्षी हैं।
ये सुनकर चिड़िया और कबूतर हंसने लग जाते हैं। अगर झूठ बोलोगे तो सजा तो मिलेगी ही।